शिवराज कैबिनेट की बैठक खत्म हुई है। गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा का बयान आया कि cm shivraj ने ऐतिहासिक काम किया है और मध्य प्रदेश में कोई भी लंबे समय तक सीएम नहीं रहा। तो देखिए, गरीब कल्याण और लाडली बहना योजना का भी उन्होंने जिक्र किया। exit poll पर भी नरोत्तम मिश्रा ने कहा कि एमपी में bjp की सरकार बनने वाली है, साथ ही साथ सवा सौ से लेकर डेढ़ सौ सीट जीतेंगे, ये उन्होंने दावा किया है। और नरोत्तम मिश्रा जीत को लेकर पूरी तरह से आश्वस्त है, ये उन्होंने अपने बयान में कहा। तो देखिए, तीन दिसंबर को नतीजे आने वाले, लेकिन उसके पहले आज अगर देखा जाए तो आज कैबिनेट की आखिरी बैठक रही और नरोत्तम मिश्रा का ये बयान आया है। देखिए, जीत का दावा उन्होंने किया है कि जीत को लेकर वो पूरी तरह से आश्वस्त है और बैठक जो चल रही थी अब वो खत्म हो चुकी है।
सेवा के मार्ग पर जिस तरह से किसान कल्याण की योजनाएँ, गरीब कल्याण की योजनाएँ और लाडली बहना तक, आज जिक्र कन्यादान योजना का भी आया, बेटी बचाओ योजना का भी आया, आज ऋतिक लाडली लक्ष्मी का भी आया और लाडली बहना का भी आया। सच में जो नवाचार मध्य प्रदेश में माननीय मुख्यमंत्री शिवराज सिंह जी के नेतृत्व में हुए, वो पूरे देश ने अंगीकार भी किए और स्वीकार भी किए। मैं आपको बता रहा हूं, मेरा exit poll सुन लीजिए, मध्य प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की सरकार तीन तारीख को बनने जा रही है।
सर कोई आंकड़ा, कोई आंकड़ा आपका जो आपको लग रहा हो कि इतनी सीट तो हम ला ही रहे हैं?
सवा सौ से डेढ़ सौ के बीच में हम ला ही रहे हैं।
बहुत ही अच्छे बहुमत के साथ भारतीय जनता पार्टी की सरकार बन रही है और जो अभी तक सब जगह से रुझान आए हैं उसमें कम से कम 135 सीटों पर भारतीय जनता पार्टी चुनाव जीत रही है और 150 तक भी जा सकती है।
और चलिए अमृतांशी का रुख करेंगे, लगातार हमारे साथ बने हुए अमृतांशी। देखिए, शिवराज कैबिनेट की बैठक खत्म हो चुकी है, हालाँकि नतीजे तीन दिसंबर को आएँगे, लेकिन गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा की बात करें, मंत्री भूपेंद्र सिंह की बात करें, जीत को लेकर दावा करते हुए नजर आ रहा है कि bjp की ही सरकार बनेगी।
देखिए, मध्य प्रदेश की सत्ता की राह इतनी आसान नहीं है, इसलिए वो bjp जो कि कुछ महीनों पहले तक नारा दे रही थी अब की बार 200 पार, सबसे पहले उनका नारा शिफ्ट हुआ अब की बार 150 पार पर, और इसके बाद जो है खास तौर से 125 से 150 सीटें लाने का दावा यहाँ पर गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा कर रहे हैं। हालाँकि आश्वासन उन्होंने जताया है क्योंकि 125 से एक सौ डेढ़, डेढ़ सौ के बीच में सीटें आती हैं तो वो पूरी तरीके से क्लियर मैंडेट होगा, लेकिन narrottam mishra, मंत्री भूपेंद्र सिंह, चाहे ओम प्रकाश सखलेचा हो, मोहन यादव हो, सभी ये दावा कर रहे हैं कि bjp पूर्ण बहुमत के साथ सरकार बना रही है। आज शाम को exit poll शुरू हो जाएंगे और उसके पहले bjp के मंत्रियों का दावा बता रहा है कि कहीं ना कहीं वो अपनी जीत को लेकर सभी आश्वस्त हैं और जो जीत का दावा congress एक और चार, एक सौ चालीस सीटों का कर रही है, उस दावे को पूरे तरीके से bjp सरकार के जो मंत्री हैं वो नकार रहे हैं और उन्होंने साफ कह दिया है कि bjp की सरकार बन रही है। और यहाँ पर narrottam mishra ने खासतौर से पिछले अठारह साल के जो मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान, उनकी तारीफ भी की है। लेकिन देखिए, कई इसमें चीज़ें हैं, कई सवाल भी पैदा होते हैं कि bjp आश्वस्त है तो इतनी ज़्यादा सीटों को लेकर कैसे है, क्योंकि मध्य प्रदेश में लगातार congress भी दावा कर रही है कि वो एक सौ चालीस सीटें लेकर आ रहे हैं। तो दोनों ही पार्टियों के अपने अपने दावे हैं, दोनों ही पार्टी चाह रही हैं कि दोनों बहुमत के साथ अपनी अपनी सरकार बनाएं। लेकिन क्या कुछ नतीजे होंगे वो तो तीन दिसंबर को ही पता लग पाएगा। लेकिन यहाँ पर खास तौर से bjp और congress दोनों ही पार्टियां अपनी जीत को लेकर आश्वस्त हैं, जिसमें खासतौर से bjp के जो नेता हैं उनको पूरा भरोसा है कि सवा सौ से डेढ़ सौ के बीच में सीटें bjp लेकर मध्य प्रदेश में आ रही है। जी।
तो चलिए, दावे तो उन्होंने किए हैं कि सवा सौ से डेढ़ सौ तक की सीटें वो जीतने वाले हैं, सरकार भी बनने वाली है। हालांकि दो दिन का इंतजार, इंतजार भी खत्म होगा और देखने वाली बात होगी कि किसकी सरकार बनती है। नजर।